So hello friends, welcome back my channel let's learn English. Friends, आज हम लोग CLASS 10 का, आज हम लोग CLASS 10 का मॉडल पेपर करने जा रहे हैं। CLASS 10 का इंग्लिश सब्जेक्ट जो है, उस इंग्लिश सब्जेक्ट को, इस इंग्लिश सब्जेक्ट का हम लोग मॉडल सेट करने जा रहे हैं। जैसे Jharkhand council of educational research and training model question paper. तो ये देखिए, जो 2023 में लिखने वाले विद्यार्थी है उन लोगों का मोस्ट इम्पोर्टेंट जो है ये सेट है। उन लोग इस सेट के थ्रू से मैं समझाऊंगा, उसी प्रकार से मैं सेट और भी दूंगा, जिसे आपको जो है एग्जाम में किसी प्रकार का बेहिचक या किसी प्रकार का दिक्कत या समस्या नहीं आएगा। तो फ्रेंड्स यही है objective question. ओके फ्रेंड्स, तो हम जो है यहाँ ऑब्जेक्टिव भी बात करेंगे और सब्जेक्टिव क्वेश्चन जो है आप लोगों का ऑलरेडी पता है कि ऑब्जेक्टिव जो है 40 प्रश्न 40 नंबर का, ठीक है फ्रेंड्स, और टोटल प्रश्न 40 मार्क्स 1 होगा, ठीक है। एक, एक नंबर का एक क्वेश्चन का वैल्यू कितना होगा, एक मार्क्स होगा। इतना तक ऑलरेडी आप लोग जानते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग ज्यादा समय को वेस्ट ना करते हुए इन्वेस्ट करेंगे ताकि आपका एग्जाम होने वाला फरवरी मार्च है, जिसे आपको आसानी से आप इंग्लिश में अच्छे मार्क्स, बेटर मार्क्स उठा ले आएंगे, ठीक है फ्रेंड्स। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और इसमें फॉलो करते रहिएगा। आपको पूरी इंग्लिश का, पूरी सब्जेक्ट का आपका तैयारी यहाँ पे किया जाएगा, जिसे आपको जो है सिर्फ आपको क्या करना है, ऑब्जेक्टिव यहाँ टेस्ट लिया जाएगा ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों में। तो आप लोग ऑनलाइन में देख लीजिएगा और वीडियो अपलोड किया जाएगा उसको देख लीजिएगा, ठीक है। 10-15 सेट हो जाएगा, आप बिल्कुल निश्चित से आपका एक भी मार्क्स इधर उधर नहीं जाएगा, ठीक है, वहीं से प्रश्न आएंगे। तो आइए देखते हैं, इसको पहले समझ लेते हैं कि किस प्रकार से जो है मॉडल सेट तैयार किए हैं, जो ये Jharkhand council of educational research and training के द्वारा जो किया गया है, उन लोगों जो सेट जारी किए हैं उस जा, उस पहले देख लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले यहाँ देखेंगे, पहले तो पहला क्वेश्चन हम लोग का आएगा क्या, आप लोगों का पता है। पहला प्रश्न हम लोग का आएगा क्या आएगा पता है, पहला प्रश्न आएगा क्या, रीडिंग आएगा, ठीक है, रीड द पैसेज आएगा, ठीक है, पैसेज उसको पढ़ना है और पढ़ के उसको आंसर देना है। ये आप लोग कर लीजिएगा, बहुत अच्छा है। तो देखिए यहाँ पे इसका जो है ये, ये जो पैसेज है ये क्या है, वैली ऑफ फ्लावर्स है। हम पूरा नहीं करेंगे, आप लोग की कहानी को पढ़ लीजिएगा जिसके बारे में दिया गया, और यहाँ ऑप्शनल क्वेश्चन है उसको सॉल्व करना है।
फ्रेंड्स, सबसे पहले आप इस कहानी को नहीं पढ़ेंगे, सबसे पहले इस कहानी से रिलेटेड जो भी प्रश्न है उसको पढ़ लेना है। उसको पढ़ने के बाद जो है आपको कहानी पढ़ना है। जब कहानी पढ़ने लगेंगे, यहाँ ये पैसेज पढ़ने लगेंगे तो आपका आंसर मिलना शुरू हो जाएगा। तभी दो लाइन एक लाइन पढ़ेंगे और आपको यहाँ आंसर में मीन्स क्वेश्चन में ध्यान रखना और आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ सबसे पहले प्रश्न सबसे पहले प्रश्न रीड कर लीजिएगा, उसके बाद ही क्वेश्चन आपको ध्यान दीजिएगा। ठीक है, देखिए Valley of Flowers is a national park in Uttarakhand India. Friends, जो वैली ऑफ फ्लावर्स है ये एक नेशनल पार्क है। ठीक है, एक नेशनल पार्क है जो उत्तराखंड में है। उत्तराखंड कहाँ है? तो इंडिया में। ठीक है फ्रेंड्स, अब यहाँ ऑप्शन आप आ जाइएगा, नीचे जैसे ही आइएगा इतना पढ़ने के बाद तो पहले क्वेश्चन को याद रखिएगा जी, पहले दो तीन बार क्वेश्चन पढ़ लीजिए, उसके बाद रीडिंग कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, ये बहुत बेहतरीन एक साइंटिफिक तरीका मैं बता रहा हूँ। चाहे आप जब मैं देखो ये ये तरीका जो है बहुत एक्सपीरियंस जो अनुभवी होता है वही ये प्रश्न इस तरह से बताएगा, उसको पता होता है कि किस प्रकार से प्रश्नों को सॉल्व किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग जो घबराइएगा नहीं, आपको पूरे बिल्कुल जो है इंग्लिश में आपको मार्क्स में कोई दिक्कत नहीं होगा। ओके फ्रेंड्स, इसलिए आप लोग गड़बड़ ये नहीं होइएगा, ठीक है, और ज्यादा ये हड़बड़ाइएगा नहीं तो गड़बड़ा जाइएगा। तो देखिए प्रश्न जैसे मैंने वहां पढ़ा, यहाँ पहला ऑप्शन आपको देखने को मिला, क्या मिला? देखिए उत्तराखंड, यहाँ से आपको देखने को मिला क्या? उत्तराखंड। ऑप्शन देखेंगे यहाँ क्या है? उत्तराखंड। चाहे किसी भी प्रश्न को बना रहे हो, सबसे पहले पैसेज आ रहा है, इंग्लिश का हो या हिंदी का हो, किसी सब्जेक्ट का अगर पैसेज आ रहा है तो पहले प्रश्न के रीड कर लीजिएगा। प्रश्न को चार बार पढ़िए वो सही, ठीक है, और उसके बाद प्रश्न जान लीजिए क्या पूछ रहा है, उसके बाद यहाँ आपको पैसेज का आपको पढ़ना है, पैसेज जो है पढ़ना है। तो देखिए आपका पहला ऑप्शन का आंसर मिल गया, यानी हमारा जो है ऑप्शन बी राइट आंसर है। इसी प्रकार से आगे देखेंगे, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन था क्या, why is this valley famous for, ठीक है, ये प्रश्न है। तो आगे पढ़ेंगे, दिस देखिए this valley is famous for charming meadow, ठीक है, ठीक है फ्रेंड्स, मेड्यूज, हाँ मेड्यूज एल, जो एल्पाइन फ्लावर्स बोलते हैं, ठीक है, एल्पाइन फ्लावर्स, बहुत सारे एल्पाइन फ्लावर्स का जो घास होता है, जैसे चार्मिंग होता है ना, मे, मेडोज का मतलब होता है घास का मैदान, उसी उसी घास का मैदान, उस मैदान में बहुत सारे सुंदर सुंदर जो है फूल का जो है मैदान है, फूल का से फ़ेमस है। इस प्रकार से पढ़ेंगे तो आपका आंसर मिलता जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर आप देखेंगे तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड्स, आप लोग देखिए थोड़ा सा दो सेकंड टाइम दे देते हैं ताकि आप लोग कर पाइएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए इसका जो आंसर होना चाहिए, हाँ, इसका आंसर क्या है, तो आंसर आप जाएँगे क्या किसके वजह से फ़ेमस है, तो देखिए यहाँ आगे देखते हैं, प्रश्न पहले दिखा लेते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए आगे का प्रश्न आपको नहीं दिख रहा है तो आगे आ जाइए। इस प्रकार से आप पढ़ लीजिएगा और समझ जाइएगा। आपको सिर्फ़ ये जो है सैंपल है जिसको हम लोग बोल सकते हैं। ठीक है, तो देखिए पहला इसका क्या है, देखिए यहाँ पे आंसर आ गया डी का। ठीक है, दूसरा का डी हो गया। इसी प्रकार से तीन में देखो, why this valley is a world heritage site बोला गया। क्यों साइट बोला गया वर्ल्ड हेरिटेज साइट, तो आप जो है वहाँ पढ़ते जाइएगा, आंसर मिलते जाएगा। बहुत आसान है फ्रेंड्स, आपको इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आ, हमको भी लाइक करते हैं, कमेंट कीजिएगा, जो आपको समस्या है उनको सॉल्व किया जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, तो आंसर देखिए because of, देखेंगे इसका क्या है फ्रेंड्स, because of its ठीक है प्रिस्टीन ब्यूटी, मीन्स उत्तम सुंदरता जिसको बोलते हैं, के वजह से, और because of its mystical mystical surroundings, दोनों के वजह से, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, सी। ठीक है फ्रेंड्स, आगे आइए नीचे आगे बढ़ते हैं, आगे आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे फ्रेंड्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, डायरेक्ट हम आइए और इसको पैसेज पढ़ते जाइएगा और आंसर करते जाइएगा। चौथा क्वेश्चन है द, ठीक है, विजिटर्स, देखिए जब visitors have to stay in, देखिए इन गांध, ठीक है, गांधरिया, गांधरिया because क्यों रहता था, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, देखिए फोर का आंसर आपका हो जाएगा डी। ठीक है, डी, यानी डी में देखिए बी भी आंसर है, सी भी, बी डी जो दिया हुआ है ई भी answer. One can not stay at the valley of flowers, और ठीक है, ठीक है, Gandhariya is an ideal place, ठीक है, place to relax and sleep, ये है। ठीक है, इसी प्रकार से आपको कहीं दिक्कत नहीं होगा फ्रेंड्स। तो आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो आपको आगे देखिए फाइव क्वेश्चन में, फाइव क्वेश्चन का आंसर, ठीक है फ्रेंड्स, फाइव क्वेश्चन, देखिए चालीस क्वेश्चन है, उसका five number, when does the valley flowers open the open the visitors, ठीक है, विजिटर्स के लिए ये वैली फ्लावर्स जो है, ये जो ठीक है पार्क है, उसको कब खोला जाता है? तो देखिए इसका आंसर वहां मिल जाएगा, आप पढ़ लीजिएगा तो समझ में आएगा। इसका आंसर जो है कहाँ मिलेगा पता है, कब खुला जाता है इसे आप लोग का पता होगा या नहीं पता है तो मतलब फर्स्ट जून में होता है, ठीक है, फर्स्ट जून में। नेक्स्ट देखिए सिक्स क्वेश्चन, सिक्स क्वेश्चन में आपको देखना है, सिक्स क्वेश्चन देखिए, सिक्स क्वेश्चन में आपका क्या है, विच वर्ड मीन्स, कौन सा शब्द है जो मतलब होता है divided into two separate part, यानी दो भागों में उसको सेपरेट किया जा मतलब किया जाता है, ठीक है, जिसका मतलब होता है दो भाग में सेपरेट करना। तो क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, सिक्स नंबर में आपका जो है देखो बाइफरकेट बोलते हैं, बाइफरकेट, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा बी, बाइफरकेट, बाइफरकेटेड, इसको बाइफरकेट है ना, इसको बाइफरकेटेड है, ई जी ई डी जुटा हुआ है तो बाइफरकेटेड, कैट बोलिए, कैट बोलिए या कैटेड बोलिए, ठीक है, बाइफरकेटेड। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, आगे बढ़ते हैं। आगे देखिए सेवन क्वेश्चन में है, देखिए सेवन में क्या बोला गया है, सेवन में बोला, बोला गया है कि रिपेल का एंटोनिम क्या होता है, एंटोनिम क्या होता है, रिपल का एंटोनिम, तो क्या लिखेंगे, रिलैक्स, अल, अल, मतलब अट्रैक्ट, आइडल और none of the, none of above. तो देखिए रिपेल का मतलब होता है हटना, और जो रिलैक्स का तो आराम हो जाएगा, अट्रैक्ट का मतलब होता है सटना, हटना सटना आपको पता होगा, अट्रैक्शन होना मीन्स आकर्षित होना और निष्कर्षित होना, इस तरीके से होता है। रिपेल का मतलब हटना, तो आपका बी आंसर राइट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट क्वेश्चन नंबर एट में, और क्वेश्चन नंबर एट में देखिए, क्वेश्चन नंबर एट में क्या है, valley of flowers is a national park, क्या है, एक नेशनल पार्क है उत्तराखंड का। तो above the sentence is in, देखिए क्या है, ये कौन टेंस में है ये बता रहा है, सिंपल बात है। तो सिंपल प्रेजेंट टेंस में है, सिंपल पास्ट में है, प्रेजेंट कंटिन्यूअस में है, पास्ट कंटिन्यूअस टेंस है। अगर आप टेंस से नहीं जानते हैं तो मेरे यूट्यूब चैनल में आपको प्लेलिस्ट बना दिया गया है, आप जो प्लेलिस्ट में जाइए और वहां देखिए, आपको सारा टेंस का जो बीमारी है दूर हो जाएगा देखने के बाद, ठीक है। तो आपका आंसर यहाँ हो जाएगा फ्रेंड्स, वो हो जाएगा आपका ए नंबर यानी सिंपल प्रेजेंट टेंस में जब भी इज एम आर ये सब आएगा, ठीक है, इज एम आर, और उसके साथ में क्या रहना चाहिए, उसके साथ में या एग्जैक्ट, ठीक है, एडजेक्टिव होना चाहिए, या उसके साथ में नाउन, उसके बाद क्या होना चाहिए, नाउन होना चाहिए। तब आपको यहाँ सिंपल मतलब पास्ट टेंस हो या, ठीक है, या प्रेजेंट टेंस हो, अगर पास्ट में होगा तो वाज हो जाएगा, वाज वर वर, और प्रेजेंट में होगा तो इज एम आर होगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो देखिए ये क्या कॉन्टेंस में आ गया, इज एम आर है और उसके बाद एडजेक्टिव आएगा या नाउन होगा, तो हम समझ जाएंगे वो क्या है। वो देखिए नेशनल पार्क क्या है, तो ये एक नाउन है। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा जो आंसर राइट हुआ ए नंबर। आगे चलिए, वीडियो को लास्ट तक देखिए, जो भी CLASS 10 का स्टूडेंट है उन बहुत अच्छा से देखना पड़ेगा, तभी आप जो है हंड्रेड का हंड्रेड मार्क्स कैसे उठा लाएंगे, बहुत आसानी से है, आप कम से कम नाइन्टी फाइव एटी ला लेंगे। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा जाएगा यहाँ से choose the correct option given in the, इस प्रकार से नौ से चौदह प्रश्न आएंगे, नौ से लेके चौदह, और कंप्लीट करना है लेटर जो दिया हुआ रहेगा। तो देखिए यहाँ पूरा लेटर का फॉर्मेट है, ये फॉर्मेट आपको याद रखना है। उसके बाद यहाँ क्या लिखते हैं वो भी, उसके बाद I am very क्या लिखाएगा, यहाँ सैड लिखाएगा, ग्लेड लिखाएगा, हैप्पी लिखाएगा, क्या लिखाएगा। तो आपका पूरा ऑप्शन में नीचे जो है बिल्कुल आपको दिया हुआ रहेगा, आपको एक जरा सा ये नहीं होना है। ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है, इसलिए आप जो है बिल्कुल अच्छा तरीके, अच्छे तरीके से आंसर देंगे। तो देखिए पहला का ऑप्शन तो आपका हो जाएगा, जो पहला का जो ऑप्शन होगा, देखिए यहाँ ऑप्शन नंबर आपको दिखाया गया है, सिंसियरली है, सिंसियरली है, लव, ठीक है, लवंगली है, ठीक है, लवंगली, इसी प्रकार डियर है और डियर है। देखिए एक कैपिटल में लिखा हुआ है और एक डियर ऐसे लिखा हुआ है। तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, आपका आंसर सी होना चाहिए, ये डियर होगा। ठीक है, ये आंसर आपका क्या हो, हो जाएगा, नाइन डियर। इसी प्रकार से देखिए टेन क्वेश्चन है यहाँ पे, और टेन क्वेश्चन में देखेंगे टेन प्रश्न है, मैं आपको क्या वहां दिया गया था, सैड होगा, हैप्पी होगा, एंग्री होगा। तो आपका टेन का जो आंसर हो जाएगा आप वहां से मिला लीजिएगा, ठीक है, हैप्पी होगा। इसी प्रकार से आपको चलते जाना है और देखते जाना है, ठीक है। आगे देखिए, आगे वाला क्वेश्चन में आपका है अलेवन में, तो देखिए अलेवन क्वेश्चन में क्या खाली जगह में क्या भराएगा, ग्यारह वाला क्वेश्चन में आपको क्या भराएगा, तो फाइंड भराएगा, ठीक है, यानी आपका आंसर ए है राइट। उसी प्रकार से आगे अगर हम लोग चलते हैं, अगर ट्वेल्व क्वेश्चन में, तो आपका ट्वेल्व क्वेश्चन में क्या भराएगा, तो ट्वेल्व क्वेश्चन में आपका भराएगा क्या, वो देखिए ट्वेल्व क्वेश्चन में आपका भराएगा क्वेश्चन क्या है, ट्वेल्व क्वेश्चन में आपका क्या भराएगा, आप लोग जानते हैं क्या भराएगा, तो देखिए आपका ट्वेल्व क्वेश्चन में भराएगा आपका ए नंबर यानी गिवन, क्या भराएगा, गिवन। इसी प्रकार से अगर हम थर्टीन क्वेश्चन देखेंगे तो थर्टीन क्वेश्चन के खाली जगह में क्या भराएगा, तो देखिए खाली जगह में हमको क्या भराएगा, देखिए डिस्करेजेस है, इंकरेजेस है, जिलस है, हैट है। तो आपका जो है क्या भराएगा थर्टीन में आपका बीन भराएगा, इंकरेजेस भराएगा, मतलब इंकरेजेस, ठीक है, उसको साहसी देना, उसको हिम्मत दे देना, ये होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखेंगे फोर्टीन खाली जगह में क्या भराएगा, तो देखिए लविंग है, लविंग है, लविंगली है, फाइटफुली है और ओबिडियंटली है। देखिए ये जो इन तीनों जो है किस प्रकार का है, तो ये जी देखने को मिल रहा है ये सब एडजेक्टिव के रूप में है, ठीक है, और ये लविंगली नाउन के रूप। तो देखिए यहाँ फोर्टीन में क्वेश्चन आपका आ जाएगा, क्या आ जाएगा, लविंगली, ठीक है, खाली जगह में क्या भरना है, लविंगली, मतलब लविंगली नहीं सॉरी लविंग। तो आगे प्रश्न देखिए फिफ्टीन क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन में देखना है, तो देखिएगा फिफ्टीन में, देखिए फिफ्टीन में the children are making noise in the class, this sentence is in. देखिए अब ये सेंटेंस का टाइप बताना है। बोले थे जब इज एम आर आएगा तो प्रेजेंट इंडिफिनिट होता है, लेकिन यहाँ जो वर्ब आ गया आप देखेंगे I N G लगा हुआ है तो ये कंटिन्यूअस का फॉर्म है, यानी कंटिन्यूअस टेंस है। तो देखेंगे इज एम आर जो इंडिकेट करता है प्रेजेंट, प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस, अगर वाज वर रहता तो पास्ट कंटिन्यूअस टेंस, अगर will be shall be रहता तो फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस। तो आपका यहाँ हो जाएगा प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। देखिए प्रेजेंट कंटिन्यूअस किसमें है, तो डी नंबर। आपका आंसर क्या हो जाएगा, डी, राइट आंसर डी होगा। क्या होगा, डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए सेवनटीन का, सेवनटीन का देखेंगे, नहीं सॉरी सिक्सटीन का पैसिव वॉइस करना है। The passive voice of mister Sharma is making a film, मतलब मिस्टर शर्मा का पैसिव ये जो सेंटेंस है ठीक है, इस जो ये सेंटेंस है इसको पैसिव वॉइस में चेंज करना है। तो सबसे पहले हम लोग ऑब्जेक्ट, इसका नियम होता है जो ऑब्जेक्ट होता है वो सब्जेक्ट बन जाता है इधर, और जो वर्ब होता है वो क्या हो जाता है, वो जो है अगर ये ठीक है वो जो है इज एम आर में चेंज हो जाता है, जो इज या एम होगा आर होगा, लेकिन जो वर्ब होगा यहाँ पे ये सब्जेक्ट हो जाता है इज या एम या आर होगा, उसके बाद जो वर्ब होता है ये वर्ब भी थर्ड हमेशा रहता है, उसके बाद बाय लगाते हैं प्लस करके बाय, उसके बाद जो है हम लोग जो सब्जेक्ट था वो इधर आकर ऑब्जेक्ट बन जाता है। तो यहाँ मिस्टर शर्मा है तो मिस्टर शर्मा ही लिखाएगा। तो देखिए यहाँ पे कौन वाला ऐसा लिखा हुआ है, तो देखिए ए फिल्म इज बीइंग है, देखो इज बीइंग लगा दिया गया है। देखिए ये कंटिन्यूअस टेंस में है, ठीक है, ये कंटिन्यूअस टेंस में है, तो आपको कंटिन्यूअस टेंस में क्या होता है इज एम आर रहेगा, तो वहां हम लोग बीइंग यूज करते हैं, ठीक है, याद रखिएगा यहाँ बीइंग यूज होगा, क्या होगा B I N G being, यहाँ पे इसमें हम नहीं लगाए थे, ठीक है, बीइंग यूज करना है। तो देखिए बीइंग कहाँ, तो देख लीजिए यहाँ पे 16 नंबर का क्वेश्चन में आपका आंसर जो होगा 1 होगा, ठीक है, आप लोग पढ़े होंगे तो बिल्कुल आप लोग पढ़े होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं 17 का, और 17 को देखने का मिलता है हम लोगों का जो किस प्रकार का जो क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन बोलता है, देखिए हु रोट दिस बुक, यह भी पैसिव वॉइस में चेंज करना है। पैसिव वॉइस में चेंज करने के लिए हु जो होता है सब्जेक्ट होता है, आप लोग का पता है हु मतलब कौन होता है या जो होता है, ठीक है, यानी तो यहाँ क्या हो जाएगा कौन, और कौन जो होता है ये सब्जेक्ट होता है, और इसका ऑब्जेक्ट क्या होता है हुम, समझ में आ रहा है हुम, ठीक है। जैसे ही हुआ तो ये सब्जेक्ट हुआ, इसका ऑब्जेक्ट क्या होगा ही का हिम होता है, आप लोग का पता है। अगर आई सब्जेक्ट है तो इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा मी। इसी प्रकार से हु है सब्जेक्ट तो इसका ऑब्जेक्ट क्या हो जाएगा हुम। तो जब भी आप हुम लिखेंगे तो आपका यहाँ क्या हो जाएगा हुम के साथ बाय लगा हुआ रहेगा। तो देखिए यहाँ किसमें हुम के साथ बाय लगा हुआ है, तो देखिए ये टेंस क्या है, तो ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का है। तो देखिए इज है और इज है, ये दोनों दोनों तो होगा नहीं। तो आगे देखिए थर्ड क्वेश्चन, थर्ड ऑप्शन में आइए, तो थर्ड ऑप्शन में क्या है, तो देखिए थर्ड ऑप्शन में बाय हुम है, वाज है, दिस बुक रिटेन, और ठीक है, और फिर है who was this book written. तो आपको बाय हुम, by who was, next है बाय हु वाज, ठीक है, दिस बुक रिटेन। तो आपका आंसर किसमें आ जाएगा, आपका जो है आंसर।
तो आपका आंसर कहाँ आ जाएगा? तो देखिए किसमें आंसर होगा बताइए। आप लोग का एक सेकेंड टाइम दिए है, तो आप लोग का आंसर जो हो जाएगा इसमें सी नंबर, देखिए सी है तो आंसर क्या हो जाएगा? सी। ओके फ्रेंड्स, तो आइए देखिए, देखिए थोड़ा सा टाइम लगेगा, देखिए हम एक्सप्लेन करना पड़ रहा है, डायरेक्ट बोल देते हैं ये का क्वेश्चन नंबर 18 का एक ए होगा, इसी तरह 19 का बी होगा, तो ऐसा हम ठीक नहीं होता, आपको याद हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, look that man, that man खाली जगह to open the door of your house, तो क्या हो जाएगा? That man open, देखो वो आदमी जो है वो दरवाजा, उस घर का दरवाजा खोलने, खोल है ना, खोलने की कोशिश कर रहा है या क्या होगा। तो देखिए इसमें क्या होना चाहिए, ट्राई कर रहा है, इज ट्राइंग या आर ट्राइंग और ट्राइंग। तो फ्रेंड्स यहाँ देखेंगे, देखिए that man है तो ये सिंगुलर है, ये होगा नहीं, ट्राई तो होगा नहीं, ठीक है, यानी आपका जो है ये भी ट्राई होगा नहीं, आपका क्या होगा बी होगा, और ये भी ट्राइंग डायरेक्ट होगा नहीं, इसके साथ हेल्पिंग वर्ब आएगा तो इज होगा, यानी वह आदमी जो है उस घर का दरवाजा खोलने का कोशिश कर रहा है, प्रयास कर रहा है, यानी आपका option number B right answer. Next देखिए उन्नीस में the modal verb in, modal verb I asked him if I see him, खाली जगह भरना, तो आई देखिए यहाँ क्या है, मैं पूछा उससे, अगर, इफ मतलब अगर यदि, आई सी हिम, तो देखिए क्या हो जाएगा, आई देखिए आई शुड सी हिम, उसे में देखना चाहिए, नहीं गलत हो जाएगा। तो आई नीड सी हिम क्या होगा, कुड सी हिम, देखिए यह पास्ट टेंस में है तो ये भी पास्ट में आना चाहिए, तो आपका आंसर क्या होगा, हो जाएगा, तो आपका आंसर डी हो जाएगा, देखिए कुड हो जाएगा, ठीक है। तो देखिए नीड भी नहीं होगा, ऑलरेडी वर्ब यहाँ है और यहाँ वर्ब डाल रहे हैं, शुड भी नहीं होगा, होना चाहिए, तो ये भी नहीं होगा, ये पास्ट तो दिखाने है लेकिन ये नहीं होगा, कुड है जो मैं देख सकता हूँ उसे, ठीक है। हम्म, मैंने, मैं उसे कहा कि है ना, इस प्रकार से, यानी आपका आंसर क्या हो जाएगा डी, ठीक है, आंसर क्या हो जाएगा डी, कुड. तो आइए नेक्स्ट देखते हैं, अब स्पीड चलते हैं। देखिए फ्रेंड्स इसका प्रैक्टिस ए मैन परफेक्ट, ये क्या हो जाएगा, प्रेस, प्रैक्टिस मेक्स परफेक्ट होता है, यानी आपका आंसर नंबर क्या हो जाएगा बी राइट आंसर है। नेक्स्ट देखिए, सो आई खाली जगह है फ्रेंड्स दिस डेज, तो क्या हो जाएगा वाज लर्निंग, लर्न, देखिए ये बुक्स, बुक्स है, ठीक है, आर मे लर्न, am learning learn तो आपका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? सी नंबर यानी सी में क्या है? I am learning French this days चलिए नेक्स्ट देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ट्वेंटी टू का देखिए। लुक फिर आ गया। She is the girl and stood first in the class देखो देखो वो लड़की जो है क्लास में टॉप कर गई। जो लड़की फ़र्स्ट आई। तो हु होगा या हुम होगा, वेन होगा, वेयर होगा। तो आपको यहाँ इंडिकेट करता है, ये टाइम तो होगा नहीं, ये इंडिकेट करता है प्लेस जगह को, ये भी नहीं होगा। हुम इंडिकेट करता है जो सब्जेक्ट होता है, तो हमको यहाँ सब्जेक्ट चाहिए, ठीक है, यानी हमको यहाँ सब्जेक्ट चाहिए और हमको ऑब्जेक्ट का ज़रूरी नहीं है। तो आपको अभी पहले बता दिए थे कि हु क्या होता है, सब्जेक्ट होता है और उसका ऑब्जेक्ट क्या होता है, होम। तो ये होगा नहीं, आपका होगा क्या, हु। तो आपका यहाँ क्या भरा जाएगा, हु, यानी राइट आंसर आपका ए में चला जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन में भी एक जो है, इसमें भी क्या है, ये भी आपको मिलेगा। Read the passage given below and choose the correct option, correct options to answer the question. तो आपको ये पढ़ना है और पढ़ के आंसर देना। मैंने बोला कि सबसे पहले आपको क्वेश्चन को पढ़ लेना, उसके बाद आपको पैसेज को पढ़ना, ताकि आपको आसानी से याद हो जाए। तो देखिए 23 का ऑप्शन आपका चला जाएगा। Who is he in the first line. First line में कौन है, तो फर्स्ट लाइन में जो है आपका कौन है, तो यहाँ पे आपको लेंचो है, ठीक है। लेंचो एक फार्मर है, किसान है, जो वो, ठीक है, क्रॉप्स उपजाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, यानी बी ए राइट आंसर हो जाएगा। चलिए फोर्टीन देखिए, सॉरी ट्वेंटी फोर में, तो ट्वेंटी फोर क्या है, ट्वेंटी फोर में क्या, how much money did did reach Lencho, कितना पैसा उसके पास पहुँचा था जब पोस्ट पोस्ट मैन जो है भेजा था वो सब, तो कितना पैसा पहुँचा था, थर्टी पीसेस वन हंड्रेड। तो आप लगाए ठीक, इसका आंसर कितना होगा, इसका आंसर सी होगा, यानी सेवेंटी पीसेस, सेवेंटी पीसेस, ठीक है। ये पैसा का उस उन लोगों का नाम है, जैसे करेंसी का नाम है, हम लोग रुपया बोलते हैं तो सब पीसोस बोलते हैं, ठीक है। तो चलिए ट्वेंटी फाइव में देखिए, what does the phrase bunch of crooks, bunch of crooks का मतलब क्या होता है, देखिए group of dishonest people, group of honest people, group of friendly people, इस प्रकार से आपका आंसर हो जाएगा ये डिसऑनेस्ट पीपल होते हैं, ठीक है। ट्वेंटी फाइव में क्या हो जाएगा, आंसर आपका ए में चला जाएगा, यानी राइट आंसर ए है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे।
नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट प्रश्न देखिए, चूज करना है correct option and given line. देखिए choose the correct option and answer following questions. तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ देखेंगे who is the author of from the diary, ठीक है, diary of Anne Frank. Anne Frank से जो लिया गया है वो क्या है, देखिए यहाँ तो आपका ऑप्शन यहाँ है Anne Frank, royal, royal Dahl, Dahl, ठीक है, डल। इस प्रकार से वाल्ट, वाल्ट वाइटमैन और ओग, ओगडेन नस, ठीक है। तो आपका आंसर किसमें हो जाएगा, देखिए तो आपका ऑप्शन 26 में चला जाएगा बी में, यानी एनी फ्रैंक का है, एनी फ्रैंक यहाँ टाइटल से समझ जाएँगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन 27 में देखते हैं, 27 में हु डिड मडी, ठीक है, who did Maddie think should win the contest. तो देखिए वंडा है, मैडी है, पेगी है और नॉन ऑफ दीज है। तो आपका आंसर कहाँ चला जाएगा 27 में, सी नंबर पेगी में, ठीक है। चलिए सी नंबर आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आइए देखते हैं, नेक्स्ट में 28 में what risk did the pilot take. तो आपको यहाँ पायलट वाला से है, फर्स्ट फ्लाइट सेकंड फ्लाइट जो है उसमें होता है। तो क्या है फ्रेंड्स इसका आंसर क्या हो जाएगा, missing his break breakfast and flying block, uh, back, flying, uh, flying back to Paris. इसी तरह से देखिए सी नंबर में तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, सी नंबर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 27 में व्हाट वाज द इमीडिएट, ठीक है, reactions of the postmaster seeing the letter. तो क्राइड क्या हुआ, चिल्लाया, क्राइड हुआ या लाफ्ड होल हार्टेडली। तो आपका आंसर चला जाएगा बी में, ठीक है, राइट आंसर क्या हो जाएगा वो बी में हो जाएगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं थर्टी, थर्टी में क्वेश्चन नंबर 30। तो देखिए what are the, what are a man's, uh, obligations in life. देखिए ऑप्शन आपका कहाँ चला जाएगा, सी नंबर, सी कहाँ है, बोथ, यानी ए भी होगा और बी भी होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट प्रश्न आपका है, नेक्स्ट प्रश्न में what does the Amanda consider herself. देखिए एन ऑर्फन यानी एक्शन आपका जो है क्वेश्चन नंबर एक ही राइट है, मतलब ए ऑप्शन राइट है।
ठीक है, नेक्स्ट आइए देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है सो बेकर। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, द बेकर क्या है, the baker baker and the bread seller of those days had a peculiar dress known as. देखिए कीरा, कोट पेंट, कबाई और हैकबॉक। तो आपका आंसर कहाँ चला जाएगा? तो आपका आंसर चला जाएगा सी नंबर यानी कबाई। तो नेक्स्ट चलिए आइए देखते हैं प्रश्न नंबर थर्टी थ्री में। तो थर्टी थ्री में क्या कहा गया है? तो देखिए थर्टी थ्री में कहा गया है इन विच, ठीक है, in which country tea was drunk first. देखिए इंग्लैंड में पीता है, चाइना में पीता है, पाकिस्तान, बांग्लादेश। तो आपका फर्स्ट पूछा गया है, तो आप बुक पढ़े होंगे तो आपका जो चाय जो पीता है, मतलब जो टी पिया जाता है वो पाकिस्तान में, फर्स्ट पाकिस्तान में ड्रंक किया, ठीक है। तो बी नंबर राइट आंसर किधर गया, बी कितना का है, थर्टी थ्री का, थर्टी थ्री का बी नंबर चाइना में, ठीक है, China right answer. Next question देखिए आपका थर्टी फोर में, थर्टी फोर में क्या है, what type of man was Griffin, क्या था, ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, लॉले हाँ लॉलेस पर्सन था, बहुत। तो ये जो है एक ब्रिलियंट साइंटिस्ट था, आप लोग पढ़े होंगे थर्ट, ठीक है। क्या है थर्टी, थर्टी फोर में, थर्टी फोर में क्या है, सी नहीं, ये ब्रिलियंट साइंटिस्ट भी था और लॉलेस पर्सन भी था, यानी आपका सी राइट आंसर होगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए थर्टी फाइव में, थर्टी फाइव में आपका आंसर चला जाएगा, थर्टी फाइव में आंसर आपका देखिए what did the thief use to change every month, तो क्या होता था, his name, यानी आपका आंसर जो है नाम वो चेंज करते रहता था, ठीक है। चलिए थर्टी फाइव के बाद आप आ जाइए, थर्टी फाइव के बाद आप आइए थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स का क्वेश्चन देखिए, थर्टी सिक्स का क्वेश्चन है so who is the writer of Triumph of Surgery. देखिए मिसेस पम पम्फ्री और जेम्स हेरियट, रस्किन बॉन्ड, मुल्क राज आनंद। आपका क्वेश्चन चल आंसर हो जाएगा आपका आंसर ए नंबर थर्टी सिक्स का नहीं बी नंबर होगा जेम्स हेरियट, ठीक है, जेम्स हेरियट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए थर्टी सेवन में, थर्टी सेवन में who are who was औसोबल, ठीक है, औसोबल। तो देखिए वेटर है, पुलिसमैन है, सीक्रेट एजेंट है और क्या है। तो देखिए थर्टी सेवन में आपका आंसर चला जाएगा सी नंबर, यानी सीक्रेट एजेंट था, ठीक है, सीक्रेट एजेंट। चलिए थर्टी सेवन एट में देखिए हॉरेस, ठीक है, हॉरेस डेनबाई लाइक्ड, देखिए रीडिंग एक्सपेंसिव बुक, आंसर आपका चला जाएगा ए नंबर, ठीक है। नेक्स्ट आइए देखते हैं, लास्ट आप क्वेश्चन बचा हुआ है, वो क्वेश्चन नंबर है देखिए थर्टी नाइन, और थर्टी नाइन है मिसेस लोएजल ब्राउड ए, देखिए उसके बाद यहाँ क्या था, मैम फर्स्ट फर्स्ट ईयर, यहाँ क्या है एम ई मिस्टर फर्स्ट ईयर होगा ये मिसेस, थोड़ा सा यहाँ देखिए राइट है कि रॉन्ग है। तो आपका क्वेश्चन का ये आंसर आपको कहाँ चला जाएगा, ए ड्रेस, ए नेकलेस और ये दो, दोनों होगा। तो आपका आंसर जो है बी में चला जाएगा, यानी नेकलेस के बात की गई है, ठीक है, आंसर आपका बी चला जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है आज का, आज का क्वेश्चन है so what was Bholi's real name, क्या नाम था उसका, तो नाम था सुलेखा, ठीक है, पढ़े होंगे, तो आपका आंसर चला जाएगा सुलेखा में। फ्रेंड्स वीडियो अच्छा लगा आपको, ये क्वेश्चन 40 प्रश्न करने के बाद आपको वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और शेयर करने के बाद सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है फ्रेंड्स। और आप बने रहिए इस चैनल के थ्रू से आपका सेट बाय सेट आपको मैं कराऊंगा, हर सेट में आपका 40 क्वेश्चन होंगे, जिससे आपका जो है एग्जाम आते आते 100% आपका जो है पूरी बिल्कुल तैयारी हो जाएगा। Thank you, फिर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में नए।